प्राण की नली से भी निकट हैं। क्या ये अनुभूति सबको है? जिसको अनुभूति है, मैं मानता हूँ कि वो जागृत है। अन्यथा अठारह हज़ार सात सौ अंठावन चौपाइयों को रट करके भी कोई ये दावा नहीं कर सकता कि मेरी आत्मा जागृत है। खुलासा की वाणी क्या कहती है? इतनी बका पाया दीदार। जिसने प्राणनाथ जी की वाणी को समझा, उसको आत्मसात किया, उसको यहीं बैठे बैठे परम धाम का दर्शन हो जाए, युगल स्वरूप का दर्शन हो जाए, अपनी परात्म का स्वरूप का दर्शन हो जाए, तो समझना चाहिए कि उसने वास्तव में अक्षरातीत को समझा है और अपनी आत्मा के स्वरूप की पहचान की है, की है। इसके पहले वो नहीं। जब तक झगड़ों का यह सिलसिला चलता रहेगा, यह बड़ा ये छोटा, तब तक हमारी आत्मा के ऊपर से फरामोशी का आवरण कभी हटा हुआ नहीं माना जाएगा। और यह खुलासा ग्रंथ Hindu समाज बनाम मुस्लिम समाज, Veda पक्ष और कते पक्ष का एकीकरण करने वाला है। एक चौराहे पर खड़ा कर दिया अक्षरातीत ने कि हम सारे संसार को ज्ञान देने के लिए आए हैं, हम संसार का अनुसरण करने के लिए नहीं आए हैं। हमें तो अपने स्वरूप का ही पता नहीं है, हमने तो एक छोटा सा एक पंथ बना लिया। Nijanand संप्रदाय कहिए या श्री Krishna-Pranami धर्म कहिए, पहले तो हमें धर्म शब्द कहने का अधिकार नहीं है। धर्म किसको कहते हैं, हमारे समाज ने इस पर कभी चिंतन करने का प्रयास नहीं किया। जो अनादि है, शाश्वत है, वो धर्म है। सत्य ही धर्म है। धर्म की व्याख्या दर्शन ग्रंथों में की गई है। चौदना लक्षण अर्थो धर्म है। जो Veda का कथन है वो धर्म है। Veda किसको कहते हैं? सत्य को। जो सत्य है वही धर्म है। जब सृष्टि नहीं थी तब भी धर्म था, और जब सृष्टि नहीं रहेगी तब भी धर्म रहेगा। धर्म किसी विचारधारा को नहीं कहते, वह परम सत्य जो अनादिकाल से था और अनंत काल तक रहेगा उसको कहते हैं धर्म। संसार में मान्यताएं होती हैं, पंथ होते हैं, विचारधाराएं होती हैं, उसको मजहब कहते हैं, संप्रदाय कह सकते हैं। एक विचारधारा का जो अनुसरण करने वालों की एक श्रृंखला जब बन जाती है तो उसको संप्रदाय कहते हैं। एक प्रश्न मैं पूछूंगा, यदि आप कहते हैं कि हम श्री Krishna-Pranami धर्म को मानते हैं तब तो आप Hindu रहे ही नहीं। कोई जैन हो गया, कोई बौद्ध हो गया, कोई प्रणामी श्री Krishna-Pranami धर्म हो गया का हो गया। वाणी तो कहती है त्रैलोकी मेरे उत्तम खंड भरत को तामे उत्तम Hindu धर्म, ताके छत्रपतियों के सिर इत आए रही शर्म। सांप्रदायिक दृष्टि से देखा जाए तो हम Nijanand हैं। बीतक में लिखा है चंद जी Nijanand तीन प्रकट करी है संप्रदाय। वाणी कहती है त्रैलोकी मेरे उत्तम खंड भरत को तामे उत्तम Hindu धर्म। धर्म हमारा Hindu है और संप्रदाय हमारी Nijanand है, वर्तमान समय की परिस्थितियों के अनुसार। अन्यथा सृष्टि में प्रारंभ में Veda अवतरित हुए, Veda यानी सत्य ज्ञान, उसका अनुसरण करने वाले वैदिक कहलाए। और सारी दुनिया में Veda का ज्ञान फैला हुआ था, इसलिए आज से पाँच हज़ार वर्ष पहले का इतिहास देखेंगे तो सारे संसार में केवल वैदिक धर्म ही था। कालांतर में ज्ञान का ह्रास होता है, अनेक हिंदुस्तान में मजहब पैदा हो गए, पंथ संप्रदाय पैदा हो गए। Hindu धर्म में जो विकृति आई उससे पारसी मत बना, पारसी मत में जो विकृति आई उससे यहूदी मत बना, और उसी यहूदी मत से इस्लाम और क्रिश्चियनिटी की शाखाएं निकली और एक इस्लाम में बहत्तर फिरके बन गए, Hindu धर्म में हजार पंथ बन गए, यहूदियों में क्रिश्चियनों में कितनी संख्याएं शाखाएं बन गई, और तो और जैन बौद्ध सब Hindu धर्म की विकृति के कारण बने। जहाँ सत्य होता है वहाँ कोई पंथ पैड़ा नहीं होता है, सत्य का स्वरूप एक समान होता है। लेकिन हम तो आज इतने टकराव में हैं कि हमारा हमने धर्म भी बदल लिया, हमने अपने इष्ट को छोटा कहने में गौरव का अनुभव किया। आज कबीरपंथी प्राण अपने कबीर जी को परमात्मा के समकक्ष मानते हैं। कोई भी मुसलमान कितना भी पाप करेगा, मांस खाएगा, कुछ भी करेगा, लेकिन मोहम्मद साहब के विपरीत एक भी शब्द सहन नहीं कर सकता। और हम कितने महान हैं कि मंचों पर अपने प्राणेश्वर अक्षरातीत को कितना छोटा करके दर्शाने का प्रयास करते हैं। वाणी क्या कहती है? कई हुए कई होसी पर किन ब्रह्मांडो नाए। Prannath जी की महिमा के बराबर न कोई हुआ है, न है और न कोई होगा। या तो आप वाणी को हटा दीजिए या उस वाणी के कथन को मानिए कि ये उस ज्ञान का उजाला हुआ है। इस लीला में हमें यहीं बैठे बैठे इति पाया बका दीदार, जो ब्रज में संभव नहीं था, रास में संभव नहीं था। श्री देवचंद जी के तन से होने वाली लीला में सबने आड़िका लीला का दर्शन किया, किसी को परात्म का दर्शन नहीं हुआ। हाँ, मिराज ने कसौटी करके अपना आपा देखिया कि आकार को रख, केवल अपनी परात्म देखा, अपनी दृष्टि से बाह्य परिकर एक पहली परिक्रमा का दर्शन कर लिया, मूल मिलावा है, बस इतना। ऐसा नहीं कि पच्चीस पक्षों का दर्शन श्री महाराज को श्री देवचंद जी के तन रहते रहते हो गया। गोवर्धन भाई ने भी बहुत कसौटी की, सब आड़िका लीला में खो गए। श्री कृष्ण जी प्रकट होते हैं और जो जो लीलाएं करते हैं उन्हीं लीलाओं के गान में सभी फंसा रह, सभी सुंदर साथ फंसा रह गया, क्योंकि खिलवत की वाणी नहीं उतरी थी, परिक्रमा सागर और श्रृंगार की वाणी नहीं उतरी थी। खिलवत से पहले खुलासा का अवतरण होता है। परम धाम का ज्ञान किसके लिए है? जो किसी भी मत पंथ संप्रदाय की कट्टरवादिता में न फंसा हो, वही परम धाम के ज्ञान को ग्रहण कर सकता है। यदि हमने एक रेखा खींच दी कि हम अमुक पंथ के मानने वाले हैं, अमुक क्षेत्र के रहने वाले हैं, अमुक जाति विशेष, अमुक कुल गोत्र के रहने वाले हैं, तो हम हमारे लिए परम धाम का दरवाज़ा बंद है। हम जब तक आत्मिक दृष्टि से स्वयं को नहीं देखेंगे, आत्म सवनी एक दिशे जुजवी ते दिशे दे। हमारी सुंदर साथ में कितनी दीवारें खड़ी हैं, पंजाबी, गुजराती, नेपाली, यूपी, बिहारी, इसको तो हम तोड़ नहीं पाते। फिर प्रांत में अलग अलग लड़ते हैं। एक ही नगर में कई मंदिर होंगे और एक ही मंदिर के ट्रस्टी हो चाहे विद्वान हो, सब आपस में लड़ेंगे। परिवार परिवार में झगड़ा। जब हम किसी को आत्मिक दृष्टि से नहीं देख सकते तो हमारी आत्मिक दृष्टि परम धाम के 25 पक्षों तो क्या युगल स्वरूप के नक्श से सिख तक की शोभा में कहाँ से डूबेगी। खुलासा की वाणी दावे से कहती है। अभी सिंधी का अवतरण नहीं हुआ। सिंधी का अवतरण तो श्रृंगार के अवतरण के बाद होता है। सिंधी की वाणी यही पूछेगी कि अब तक आपने खिलवत पढ़ा, सागर पढ़ा, श्रृंगार पढ़ा, आपने पाया क्या? सिंधी की वाणी में इंद्रावती जी सब सुंदर साहब की वकालत कर रही है कि धामधनी, आपने ये सारा ज्ञान दे दिया तो हमें इस संसार में क्यों रखे हो? आप परम धाम का आनंद दीजिए। जैसा एक प्रियतम अपनी प्रियतमा को देता है, एक आशिक अपने मासूक को देता है। आशिक नहारे नजरों मासूक बैठे रो, हेडी कडी उल्टी आशिक से न हो। मैं परम धाम की आत्मा इंद्रावती आपके सामने रो रही हूँ। इंद्रावती नहीं रोती है, सुंदर साथ के लिए कह रही है। यानी सुंदर साथ ये रो रहा है कि हमें माया के संसार में क्यों रखे हैं, आप हमें परम धाम क्यों नहीं ले चलते। ये सिंधी की पुकार है। लेकिन अंत में निर्णय क्या होता है? हक नजीक सेहरक से, अक्षरातीत हमारे प्राण की नली से भी निकट है। मैं एक छोटी सी घटना का दृष्टांत देता हूँ। ब्रज में जरा सी बात हुई, बावन दिन का वियोग बना रहा। न गोपियां श्री कृष्ण जी से बोली, न श्री कृष्ण जी गोपियों से बोले। और उसके पश्चात क्या होता है आप जानते हैं। रास में अंतर्धान की लीला होती है। गोपियां सखियां वृंदावन के एक एक भाग में भटकती फिरती हैं कि कहाँ है हमारा प्रीतम, कहाँ है। विरह में तड़प रही हैं क्योंकि नींद है, कहाँ से लाएं अपने प्राणेश्वर को। वाणी कहती है, मैं रह न सकूं रूहों बिन, रूहें रह न सके मुझ बिन, जब पहचान हुए वाको तब सहे न बिछुआ के। खुलासा का निर्णय है। खुलासा ने सबसे पहले कहा कि कहाँ है हक नजीक सेहरक से प्रियतम। वैसे ये चौपाई सिंधी की है, लेकिन इस तरह की भाव वाली चौपाइयाँ खुलासा में कई जगह आई हैं कि राजी कहाँ है, ऊपर तले अर्श न कया अर्श गया मोमिन कलो।
प्राण की भी नली से निकट है अक्षरातीत हमारे धाम हृदय में। जागने के लिए खुलासा की वाणी हमें प्रेरित कर रही है। खुलासा को यदि समझ लेते हैं, तब हम खिलवत के योग्य बनते हैं कि हम खिलवत की की सुगंध ले सकें। जब तक हम जात, पात, मत, पंथ, भाषा में अटके रहेंगे, हमको श्रीजी शब्द से घृणा हो जाती है क्योंकि उसके आगे साहिब शब्द लगा होता है। हम भूल जाते हैं, जब हमारा बच्चा अंग्रेजी भाषा में टूटी फूटी बोलता है तो हमें बहुत गौरव होता है कि देखो कितनी अच्छी अंग्रेजी बोल रहा है। यदि इस कोई ये नहीं ध्यान देता कि साहब शब्द अंग्रेजी में भी होता है और अरबी में भी होता है। श्री जी का अर्थ क्या होता है? जिसकी अनंत शोभा है उसको श्री जी कहते हैं। और जिसको देखना हो, जिसने यजुर्वेद का पुरुष सूक्त पढ़ा होगा, उसमें एक मंत्र आता है, श्री चाते लक्ष्मी ते। श्री का अर्थ शोभा। अब यदि हमें Veda से भी घृणा है तो इसका तो कोई इलाज नहीं। आप कहीं जाइए तो एक विपक्षी विचारधारा कहती है कि ये श्री जी वाले हैं। श्री जी श्री जी का नाम कोई कंस का नाम तो नहीं है, कितनी घृणा होती है। श्री जी का अर्थ होता है जिस अक्षरातीत की इतनी महिमा हो, जिसके लिए दुनिया में कोई शब्द न हो, उसको कहते हैं श्री जी। लेकिन वो आया है तो सबका आया है। एक हमारी पृथ्वी पर जब अरबों लोग रहते हैं तो इस गैलेक्सी में आप समझिए 20 लाख पृथ्वियां हैं जहां हमसे बुद्धिमान मनुष्य रहते हैं। आप सोचिए उनका भी तो कोई धर्म होगा, वो भी तो परमात्मा को याद करते होंगे। हम तो एक छोटी सी दुनिया बना लिए हैं, एक भाषा की, एक संप्रदाय की, और एक जैसे एक संकुचित विचार विचारधारा। मैं एक छोटा सा दृष्टांत देना चाहूँगा, उसको अन्यथा न लें। कुएं में एक मेढक का जोड़ा गिर जाए, उसकी कई वंशावलियां पैदा हो जाए, तो उस नए पैदा होने वाले जो उसकी संतान होगी उनको क्या पता कि इस कुएं के बाहर भी दुनिया है। Prannath जी की वाणी जो खुलासा की वाणी है सबसे ऊपर कर देती है कि बिना हिसाबे बोलियां मीने सकल जहान, सबको सुगम जान के कहूँगी हिंदुस्तान। लेकिन यह तो समझ में आया कि वाणी कहने वाला कौन है। यदि हमने Prannath जी को एक मनुष्य समझा तो हम वाणी को नहीं समझ पाएंगे। वाणी क्या कहती है? पढ़िया ना ही फारसी, ना कछ हरफ अरब, सुन्या न कान कुरान को, और खोलत मायने सब। जब हमारे मंच लगते हैं बड़े बड़े तो उसमें प्रवचन दिया जाता है कि महामती Prannath जी अरब में गए थे तो कुछ अरबी भाषा सीख लिए थे। वाणी कहती है कि पढ़िया नहीं फारसी, ना कछ हरफ अरब, सुन्या न कान कुरान को, और खोलत मायने सब। कुरान का ज्ञान किसने दिया?
अक्षर की आत्मा जो अरब में आती है, आयतें कौन लाता है? जिब्रील फरिश्ता। कहने वाले कौन है? अक्षरातीत। महामती जी के स्वरूप में सारे बैठे हैं। जिब्रील भी बैठा है जो आयतें लाता है, अक्षर की आत्मा भी बैठी है जिसको मेराज होता है, कहने वाले राज्य भी बैठे हैं और उसके भेदों को खोलने वाला असराफील है। तो ऐसी स्थिति में दुनिया का कौन सा मौलवी मुल्ला है जो श्री प्राणनाथ जी को अरबी फारसी पढ़ाएगा? लेकिन हमने तो कसम खा रखी है कि हम प्राणनाथ जी की महिमा को न समझेंगे न किसी को समझने देंगे। यदि हम केवल सनंद की इस चौपाई को पढ़ लेते कि कई हुए कई होशी पर किन ब्रह्मांडों न आए, तो शायद हमारे भ्रम के पर्दे उठ जाते। इसलिए खुलासा के एक एक चरण में कहीं ना कहीं ज्ञान के ऐसे सागर भरे पड़े हैं। यदि Veda पक्ष के और कते पक्ष के दोनों पक्षों के विद्वान खुलासा ग्रंथ का अनुशीलन कर लेते शुद्ध हृदय से, तो मैं समझता हूँ सारा विश्व एक परिवार में समा जाता। और राज्य ने हमको शोभा तो दी थी, लेकिन उस शोभा को ग्रहण करने के हम पात्र नहीं बन पाए और अभी भी नहीं है, क्योंकि हम उनको ही नहीं पहचानते हैं। राज की वाणी में तो स्पष्ट कह दिया, आपन हजी नथी उलख्या जियो विचारी मन, विवेद पेरे समझाविया अने कहीं निधि तारतम। ये तो उस समय की बात है जब श्री जी दीप बंदर में जाते हैं और जयराम कंसारा को फटकार लगाते हैं कि जयराम भाई तू माया में कब तक फंसा रहेगा। लेकिन आज तो छठे दिन की लीला में हमारे पास न जाने वाणी के कितने ग्रंथ होते हैं, हम कितनी बार वाणी पढ़ लेते हैं, कितनी टीकाएं पढ़ लेते हैं, फिर भी हम प्राणनाथ जी को नहीं जान पाए, क्योंकि जिस पर उसकी कृपा होगी वही उसको जान पाएगा, अन्यथा ब्रज में भी साथ रहा किसी ने नहीं पहचाना, रास में भी किसी ने नहीं पहचाना। श्री देवचंद जी के तन से लीला होती है तो भी पर्दा किया रखा, ये माया अमल उतारे श्री महामत मेरा टोने ही को आकार। पाँच हजार की जमात के साथ पन्ना जी में आता है, फिर भी पाँच हजार में केवल पाँच सौ ब्रह्मसृष्टियों ने पहचाना और अपना तन मन न्यौछावर कर दिया। साथ रहकर भी किसी ने उनको पहचाना नहीं। तभी ये कहा, कईयों जन्म खोया अपना रहे धनी के जमाने में, हाय हाय कहा कहूँ मैं तिनको जो इनमें निर्फल जाए। जो हकी सूरत के साथ रहकर भी नहीं पहचान सके, तो आज तो काफ़ी वर्ष गुजर चुके हैं। लेकिन आवश्यकता यह है कि हम अपनी दृष्टि को बदलें। यदि हमारी दृष्टि नहीं बदलती है तो हम प्राणनाथ जी को पहचान करने में कभी भी सक्षम नहीं हो पाएंगे। एक बार मैं घटना का दृष्टांत देता हूँ। रामायण का ये प्रसंग है। हनुमान जी लंका में गए थे सीता जी की खोज में, कोई वर्णन हो रहा था। विषय वस्तु ये थी कि उस वस्तु का रंग क्या था। हनुमान जी का कहना था कि वो लाल रंग का है, वाल्मीकि जी का कहना था कि लाल नहीं, वो सफ़ेद रंग का है। बहस छिड़ गई। अंत में निर्णय क्या हुआ कि आपको उस समय क्रोध में आपकी आंखें लाल हो गई थी, इसलिए हर वस्तु लाल ही दिखाई दे रही थी। एक राजा को बहुत शौक था कि हर वस्तु हरी दिखाई पड़नी चाहिए। आप भी देख रहे हैं ना, आपका मैट हरे रंग का है, कहीं भी नज़र दिखाएंगे हरा ही रंग नजर आएगा। उसने पूरे राज्य के सभी महलों को हरे रंग से पुतवाना शुरू कर दिया। एक मंत्री ने राय दी कि महाराज, इतना खर्च करने की क्या जरूरत है, आप हरे रंग का चश्मा पहन लीजिए, हर वस्तु हरी रंग नजर आएगी, दूध भी देखेंगे तो हरा ही नजर आएगा। यदि हमने पहले ही ये निर्णय कर लिया कि हमें प्राणनाथ जी को संत ही कहना है, महापुरुष ही कहना है, भक्त ही और शिष्य ही कहना है, तो इस मानसिकता का कोई इलाज नहीं है। लेकिन यदि आप प्राणनाथ जी की वाणी का अनुसरण करेंगे तो ये खुलासा की वाणी निर्णय कर देगी कि जिसने युगों युगों से साधनाएं की हो, चारों Veda ओं को अंग उपांग सहित जिसने पढ़ा हो, जिसने सारे कुरान और हदीसों को रट्टा लगाया हो, एक एक शब्द को जिसने पी गया हो, वह समझेगा कि इस वाणी को कहने वाला कौन है। इसमें प्रसंग आता है दो नामा प्रकरण का। Veda पक्ष में क्या कहा गया है और कते पक्ष में क्या कहा गया है। सागर की गहराइयों में जो डूबता है वो जानता है कि सागर के जल की महिमा क्या है। किनारे पर बैठकर तो केवल लहरों को उछलता हुआ वो देख करके खुश हो सकता है। जिसने मर्जिया होकर, गोताखोर होकर के उस सागर के गहरे में जल में डुबकी लगाया होगा वह जानेगा। और महामती जी की आत्मा के धाम हृदय में युगल स्वरूप विराजमान हो चुके हैं। वाणी अवतरित हो रही है। कोई भी ग्रंथ लिखता है तो कहीं ना कहीं का उदाहरण देता है। वाणी जब अवतरित हो रही है, मिहराज को कुछ नहीं पता कि मैं क्या बोल रहा हूँ। तभी तो इंद्रावती जी की आत्मा कहती है, ए नित देते मेरा जीव निकसे, नहीं तो ये नित मैं क्यों दूं। जब वाणी मेरे मुख से निकलती है तो मैं सोचती हूँ कि मेरे प्राण निकल जाएंगे, मुझे ये वाणी किसी को नहीं सुनानी चाहिए। लेकिन राज्य का आदेश होता है कि साथ माटे के वाणी, परमधाम की आत्माओं को जागृत करने के लिए यह वाणी अवतरित हुई है। इसलिए जन जन के हृदय में इस ब्रह्मवाणी को फैलाना होगा। ये वाणी सुनते जिसको आवेश न आया अंग, सोने नीचे वासना ताको करूं जीव भेले संग। ब्रह्मवाणी के शब्दों को सुनने के पश्चात जिसके हृदय में प्रेम का आवेश नहीं आता, महामती जी की आत्मा कहती है ताको करूं जीव भेले संग। समझ लेना चाहिए कि वो परमधाम की ब्रह्म सृष्टि नहीं है। और यही बात तो महाराजा छत्रसाल जी ने कही थी।
श्री ठकुरानी जी संगले पधारे मेरे घर, धनी बिना तुम्हें और देखे सो नहीं मिसल मातबर। आपको अक्षरातीत के सिवाय किसी अन्य रूप में कोई देखता है तो परमधाम की ब्रह्म सृष्टि नहीं है, ये स्पष्ट रूप से मान लेना चाहिए। आखिर हमारा विद्वत वर्ग इन चौपाइयों को अवश्य पढ़ता है, ऐसा नहीं कि वो नहीं पढ़ता हो, लेकिन हमें स्वच्छ मानसिकता तो बनानी पड़ेगी Prannath जी के स्वरूप के मूल्यांकन की। मैंने पहले ही कहा, एक ब्रिज बाल को दूजा रास किशोर, तीसरा बुढ़ापन में भय भोर। एक ही स्वरूप है, ब्रज में लीला कुछ और कर रहा है, रास में प्रेम की लीला कर रहा है। अब वो ज्ञान का उजाला देकर Prannath जी के स्वरूप में सबको परम धाम की पहचान दिला रहा है, क्योंकि अब जागने का समय है। ये जागनी ब्रह्मांड है, नींद में खेलने का नहीं। रास में सबने रामते खेली, ब्रज में प्रेम की लीलाएं खेली, लेकिन क्या हमारी आत्मा जागृत हो गई? इस जागने के ब्रह्मांड में जो ब्रज में नहीं कर पाए, जो रास में नहीं कर पाए, वो जागने के ब्रह्मांड में हमको अवसर दिया गया है कि हम अपने प्राण की नली से भी निकट अक्षरातीत को पाएं। जैसे मैंने कहा, ब्रजरास और श्री देवचंद जी के तन से होने वाली लीला में स्वप्न के समान स्थिति थी। स्वप्न कैसा होता है? आप यहाँ पन्ना जी में सो गए, सोते समय आप दिल्ली चले गए। दिल्ली में आपका किसी से झगड़ा हो गया, आपको उसने चांटा मार दिया, आप उठते हैं तब पता चलता है कि मैं पन्ना में सो रहा था। जब तक आपका सपना चल रहा है तब तक आप दिल्ली में घूम रहे होते हैं। बस ये बात है। जागने का अर्थ क्या? जब तक आपको शरीर दिख रहा है, संसार दिख रहा है, तब तक आप निद्रा में सोए हुए हैं, चाहे आप कुछ भी कर लीजिए। ब्रज में गोपियों और श्री कृष्ण जी के प्रेम बीच में अटूट प्रेम रहा, ब्रह्मलीला उसको भी कहेंगे, लेकिन वो ब्रह्मलीला नींद में हो रही है। जागृत कौन है? केवल राज्य का आवेश। अक्षर की आत्मा जागृत नहीं है, न सखियां जागृत है। रास में भी अक्षर की आत्मा जागृत नहीं है। जब जोश लियो खींचकर तब चित चौंक भई अक्षर, कौन बन कौन सखियां यो चौंक के फिरी आत्म। लेकिन इस जागनी के ब्रह्मांड में कोई भी सुंदर साथ जिसने खिलवत को पढ़ा है, सागर को पढ़ा है, श्रृंगार को पढ़ा है, सिंधी को पढ़ा है, खुलासा को पढ़ा है, क्या कहेगा? हक नजीक से हरक से, अक्षरातीत मेरे प्राण की नली से भी निकट है। यह ज्ञान न ब्रज में था, न रास में न था, न श्री देवचंद जी के तन में होने वाली लीला में था। क्योंकि श्री देवचंद जी के तन के अंदर ध्यान होते ही सबने क्या मान लिया कि हमारे राज्य परम धाम चले गए।
खुलासा में चौपाई आती है, जब मुसाफ गिरोह हाथी चले पीछे दुनी रहे क्यों कर, एक खेल किया जिन वास्ते सो जागे अपनी शरत पर। जब तक यह खेल चल रहा है, जब तक सूरज चांद सितारे दिखाई दे रहे हैं, तब तक समझना चाहिए कि श्री प्राणनाथ जी यही है। एक खुलासा में प्रसंग आता है, मैं उसकी चर्चा कर देता हूँ संक्षेप में। मोहम्मद को मिराज होता है। मोहम्मद कौन? जो ब्रजरास में अक्षर की आत्मा श्री कृष्ण के रूप में आती है, अरब में वो मोहम्मद के रूप में आती है। मिराज में अक्षर की आत्मा पहुंचती है अरसी अजीम में, तो क्या देखती है कि यमुना जी के किनारे एक दरख्त है, वृक्ष है, उस पर एक मुर्ग बैठा हुआ है। मुर्ग ने अपनी चोंच में खाक यानी मिट्टी ले रखी है और बार बार कहता है कि मैं इसको छोड़ दूं तो अंधेरा हो जाएगा। इसका क्या अर्थ है? मुर्ग कौन है? श्यामा जी की आत्मा। श्यामा जी की आत्मा ने जो तन धारण किया है, खाक धारण करना यानी मिट्टी का तन, पंचभौतिक तन धारण करना, यदि वो उस तन को छोड़ दें तो क्या होगा? अंधेरा हो जाएगा, सारी सृष्टि का लय हो जाएगा। लेकिन ये तो सबको विदित है कि देवचंद जी के तन का दाह संस्कार हुआ था, वो तन तो छूट गया, वो पहला तन था। दूसरे तन श्री मेहराज का है। रूह अल्लाह दो जामे पहरसी, दूसरे ऊपर मुद्दार, सोई इमाम मेहदी जाकी बुजुर्गी बेसुमार। अनंत महिमा है इस स्वरूप की। जाकी बुजुर्गी बेसुमार, जिसकी महिमा के लिए कोई शब्द नहीं है, क्योंकि इस स्वरूप में स्वयं पूर्ण ब्रह्म सच्चिदानंद अपने पूर्ण स्वरूप में प्रकट होकर के लीला करने वाले हैं। और जिसने इस स्वरूप को पहचान लिया वो इत भी धन धन हो गया और उत भी धन धन हो गया। मैं कहना क्या चाह रहा था, वाणी कहती है कि यदि उस खाक को छोड़ दे, यानी श्यामा जी की आत्मा ने जो पंचभौतिक तन धारण किया उसको छोड़ दें तो खेल समाप्त हो जाएगा, क्योंकि सभी आत्माएं इस संसार को छोड़कर परमधाम चली जाएगी। श्यामा जी का दूसरा जमा है श्री मेहराज का, और सबको विदित है सत्रह सौ इक्यावन में अंतर्धान लीला होती है। दिखाने के लिए अंतर्धान लीला होती है, लेकिन श्री जी गुम्मट जी में विराजमान होते हैं। उस समय मुकुंद दास जी, लालदास जी, छत्रसाल जी सभी रहते हैं। आध्यात्मिकता के किसी विषय पर विवाद छिड़ता है तो सभी गुम्मट जी में अंदर तहखाने में जहाँ प्राणनाथ जी विराजमान होते हैं, जाकर अपनी शंकाओं का समाधान करते हैं। और यह लीला केवल छत्रसाल जी और सुंदर साथ के विरह को कम करने के लिए धामधनी ने की थी। लेकिन एक बुढ़िया पहुंच गई अपने पोती या किसी पारिवारिक लड़की की शादी का जो भी झंझट रहा होगा। श्री जी ने तभी आदेश दे, दे दिया कि इस रास्ते को बंद करा दो। कहने का आशय क्या है?
जब तक गुम्मट जी है, तब तक समझना चाहिए कि प्राणनाथ जी का स्वरूप महामती जी के धाम हृदय में विराजमान है। मंदिर तो कोई कहीं भी बना सकता है, सोने की ईंटों से मंदिर आप बना सकते हैं, हीरे मोतियों से आप सजा सकते हैं। वाणी में कहीं नहीं लिखा है कि राज्य किसी मंदिर में रहते हैं। गुम्मट जी की महिमा अलग है, गुम्मट जी को मंदिर नहीं कहिए। मंदिर तो सूरत में भी है, जामनगर में भी है, बहुत सुंदर सुंदर मंदिर है, जहाँ अक्षरातीत के द्वारा अवतरित ब्रह्मवाणी को पधराया गया है। लेकिन गुम्मट जी का जो तहखाना है, उसमें महा मिहराज का तन है, महामती जी की आत्मा है, ध्यानावस्था में विद्यमान है। और जब तक संसार, जब तक खेल चल रहा है, उस तन को सुरक्षित रखा हुआ माना जाएगा। ये कानपुर के एक सुंदर साथ ने मुझसे कहा था कि कुछ वर्षों पूर्व एक खुदाई हुई थी, बिठूर के पास खोदा जा रहा था। एक महात्मा मिले, उन्होंने पूछा, खुदाई में फावड़ा से कुछ ऐसी आहट लगी कि कोई लगता है कि है? उन्होंने आंखें खोली और कहा कि क्या समय हो गया है? कहा गया कि इतने समय। तो कहा कि बंद कर दो, मुझे डिस्टर्ब मत करो। उस महात्मा को समाधि लगाए हुए कई सौ वर्ष हो गए थे। आप सोचिए, हम तो सोचते हैं कि सत्रह सौ इक्यावन में ही श्री जी ने शरीर छोड़ दिया, शरीर नहीं छोड़ा। जब मैं रतनपुरी आश्रम रहता था, एक महात्मा आए थे, उन्होंने अपनी घटना बताई। बिजनौर के पास के इलाके में घूमते घूमते गुफा में पहुंच गए थे। वहाँ महात्मा ऐसे थे जिनकी आंखों की पलकें एक एक फुट से भी ज़्यादा लंबी थी। उन्होंने आंखों की पलकों को हटाकर पूछा कि तुम यहाँ कैसे आए? पुनः एक पत्ता तोड़कर आग पर सेक कर खिलाया, उसमें मालपूड़े से भी अधिक स्वाद निकला। पुनः कह दिया कि जाओ, तुम यहाँ रहने के योग्य नहीं हो, आंखें बंद करो। आंख बंद करते हैं तो देखते हैं कि मैं उसी सड़क पर घूम रहा हूँ। हिमालय में अभी भी या पूरे देश में जो जो योगियों के स्थान हैं, कई कई सौ वर्षों के महात्मा समाधि लगाए बैठे हुए हैं। लेकिन हमें तो प्राणनाथ जी पर ही संशय हो जाता है। हम प्राणनाथ जी को दुनिया के महात्माओं से भी छोटा मानते हैं कि प्राणनाथ जी का शरीर छूट गया। न हमको वाणी पर विश्वास है, न Veda शास्त्रों पर विश्वास है, और न कतेब ग्रंथों की सत्यता पर विश्वास है। जब वह उदाहरण कह रहा है खुलासा का कि श्यामा जी की आत्मा ने जो दूसरा तन धारण किया है, जब तक वह रहेगा तभी तक ये दुनिया रहेगी, उस तन के छूटते ही ये संसार का लय हो जाएगा। फिर भी हम किस मुख से कहते हैं कि प्राणनाथ जी परमधाम चले गए और गुम्मट जी में कुछ नहीं रखा है।
गुम्मट जी में मिहराज का तन है, उस तन में महामती जी की आत्मा है, उनकी आत्मा के धाम हृदय में युगल स्वरूप अपनी पूर्ण शक्तियों के साथ विराजमान होकर लीला कर रहे हैं। इसलिए मैं गुम्मट मंदिर शब्द प्रयोग नहीं करता। गुम्मट मंदिर तो दुनिया के लिए होगा, क्योंकि कोई भी अपने पैसे से सोने चांदी से सजा सकता है, मंदिर बना सकता है, वाणी पर धरा सकता है, कुछ भी कर लेगा। लेकिन अक्षरातीत कहाँ है? ऊपर तले अर्श न कहिया, अर्श कहिया मोमिन कलोप। महामती जी के धाम हृदय में अक्षरातीत है और जो जिस दृश्य देखता है उसको उसी रूप में वो मिलते हैं। जाको दिल जिन भासो तासो मिले तिनविद, मन चाहिया स्वरूप होई के कारज किए सब सिद्ध। इसलिए यदि हमें प्राणनाथ जी की पहचान करनी है तो खुलासा की वाणी को अंगीकार करना पड़ेगा कि खेल कब तक है, जब तक अक्षरातीत का आवेश स्वरूप महामती जी के धाम हृदय में लीला कर रहा है। कोई दूजा मर्द न कहाँ भी एक मेहदी पाक पूरन, खेलसी रास मिल जागनी छत्तीस हजार संयन। इस जागनी ब्रह्मांड में श्री प्राणनाथ जी के अतिरिक्त किसी को भी अक्षरातीत कहलाने की शोभा नहीं है। मैं एक प्रश्न किसी से भी पूछूं, सबसे मैं पूछता हूं कि किलकिला नदी के किनारे कौन आया था? क्या श्री देवचंद जी आए थे या श्री कृष्ण जी आए थे? नदी किलकिला तीर पर उतरे परमहंस आए, तिनमें सिरदार अक्षरातीत देख अपना ठौर सुख पाए। मिहिराज के तन में अक्षरातीत आए, तन बदला है। जिस अक्षरातीत ने श्री कृष्ण का तन धारण किया, जिस अक्षरातीत ने श्री देवचंद जी का तन धारण किया, वही अक्षरातीत मिहिराज के तन में आए हैं। लेकिन हम श्री कृष्ण वाले नाम को तो पहचान लेते हैं, देवचंद जी को भी पहचान लेते हैं, और प्राणनाथ जी को छोटा करने में सारी ऊर्जा लगा देते हैं, अपनी सारी नकारात्मक छवि इसी बात में लगा देते हैं कि प्राणनाथ जी संत हैं, महापुरुष हैं, कवि हैं। आजकल तो ऐसी भी विचारधारा फैल रही है कि प्राणनाथ जी को अंग्रेजी नहीं आती और वो अमेरिका नहीं जा पाए थे। हमें अंग्रेजी आती है, हम अमेरिका जाते हैं, इसलिए उनसे बड़े हो गए। कितनी नादानी है। आप उस अक्षरातीत को एक मानवीय दृष्टिकोण से आप क्यों तोल रहे हैं? जिस अक्षरातीत के सतंग के इशारे से करोड़ों ब्रह्मांड एक पल में बनते हैं और लय प्राप्त होते हैं, उसको दुनिया के संतों महापुरुषों से उपमा यदि हमारे ही विद्वान देंगे तो फिर दुनिया क्या कहेगी? हम अपने प्राणनाथ जी की गरिमा नहीं समझ सकते, अपनी वाणी की गरिमा को बढ़ा नहीं सकते, भागवत को वाणी से ऊपर करना शुरू कर दिया, फिर बचेगा क्या? याद रखिए, जो समाज अपने आदर्श का सम्मान करना नहीं जानता, अपने आराध्य के प्रति निष्ठा रखना नहीं जानता, अपने धर्म ग्रंथ का सम्मान नहीं करता, वो समाज नष्ट हो जाता है। मंदिरों और चमकती आश्रमों की चमकती हुई बिल्डिंगें समाज की रक्षा नहीं कर सकती है। हमारा ईमान, हमारा प्रेम, हमारी श्रद्धा, हमारा समर्पण ही हमारा सबसे बड़ा रक्षक है। यदि हमारे हृदय में अक्षरातीत के लिए प्रेम नहीं रहेगा, श्रद्धा समर्पण की भावना नहीं रहेगी, तो हमारा अस्तित्व कुछ भी नहीं है। ये मिट्टी का पुतला है।
रूह के निकल जाने पर हमारी आत्मा जिस क्षण इस शरीर को छोड़ती है, क्या होता है? या तो आग में जलता है या मिट्टी में मिलकर के समाप्त हो जाता है। हमारी सबसे बड़ी संपदा है अक्षरातीत के प्रति अटूट निष्ठा, अटूट प्रेम। और जब हम खुलासा की इस वाणी के एक एक चरण को आत्मसात करेंगे तो यह खुलासा की वाणी सारे द्वंद्वों से परे हो करके हमें एक सत्य के सिंहासन पर बैठा देगी। चाहे तूफान आए, मौत का आलिंगन करना पड़े, लेकिन हमारा ईमान कभी डगमगाएगा नहीं। हमारे हृदय में युगल स्वरूप बसे रहेंगे। और यही ब्रह्म सृष्टि की सबसे बड़ी पहचान है कि कुछ भी हो जाए उसके ईमान को कोई डगमगा नहीं सकता। भर्तृहरि ने कभी कहा था, अद्यैव मरणमस्तु युगांतरे वा न्यायात पथा न प्रविचलन्ति न धीरा। मृत्यु आज ही हो या युगों के बाद, निंदंत नीति निपुणा यदि वास्तवंत लक्ष्मी समाविशत गच्छत वा यथेष्टम। नीति में निपुण लोग निंदा करें या स्तुति करें, लक्ष्मी आए या चली जाए, मृत्यु अभी हो जाए या युगों के बाद, न्याय के पथ से कभी धैर्यशाली पुरुष दिखते नहीं है। लेकिन हमारा ईमान तो प्रतिष्ठा के लिए बिक जाता है, धन के लिए बिक जाता है, छोटे छोटे पदों के लिए बिक जाता है। तो क्या हमें ब्रह्म सृष्टि कहलाने का अधिकार है? जिसके हृदय में परमधाम की आत्मा होगी वो सारे संसार से भी लड़ सकती है अपने ईमान के लिए, अपने धनी की गरिमा को फैलाने के लिए। इसलिए यदि आप प्राणनाथ जी को जानना चाहते हैं तो वाणी को अपनाइए। खुलासा ग्रंथ आपके हृदय में अटूट श्रद्धा रखेगा। हाँ, राज से लेकर क्यामतनामा तक की वाणी के हर कथन में इतना बल है कि यदि हमने सच्चे हृदय से अंगीकार कर लिया तो हम प्राणनाथ जी की महिमा को जान जाएंगे। और कभी यह नहीं कहेंगे कि प्राणनाथ जी तो परम धाम चले गए और उनके साथ ब्रह्म सृष्टियाँ भी चली गई थी। यदि प्राणनाथ जी परम धाम चले गए थे तो छत्रसाल जी को यहाँ क्यों छोड़ गए थे? प्रश्न यह है कि साकुंडल की आत्मा तो चलिए जग गई थी, बेचारी साकुमार की आत्मा क्या कर रही होगी? साकुमार की आत्मा को लेकर गए थे या छोड़ करके गए थे? जब तक ब्रह्मवाणी के कथनों को हम निष्पक्ष हृदय से नहीं विचारेंगे तब तक हमारे हृदय में संशय के बादल मंडराते रहेंगे। न हम स्वयं को जान पाएंगे, न अपने प्राणेश्वर अक्षरातीत को जान पाएंगे। जागने लीला का एक एक पल आपका कीमती है। यदि इसको विवादों की आग में झोंकते रहेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। खोदा पहाड़ निकली चूहिया ही रह जाएगी। आप करोड़ों बार मंत्र महामंत्र का जाप कर लीजिए, करोड़ों परिक्रमाएं कर लीजिए, लेकिन यदि आपके हृदय में ईमान परिपक्व नहीं हुआ, प्रेम परिपक्व नहीं हुआ, तो आपकी आत्मा कभी भी जागृत नहीं हो पाएगी। अब चौपाई दोहराइए।
अपना अर्श कर बैठे मेहरबान, मोतिन के मुँह पर, मोतिन के कुलफ लिखा माहे फुरमान। इन गुनहगारों के दिल को अपना अर्श कर बैठे मेहरबान, अपना अर्श कर बैठे मेहरबान। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, श्री धाम के धनी की।